Hi friends, welcome to my channel. मैं हूं सना और आज मैं आपके साथ सूजी से बनने वाला एक बहुत ही टेस्टी से नाश्ते की रेसिपी लेके आई हूं, जिसे आप सिर्फ 10 मिनट में बना के तैयार कर सकते हैं। 10 मिनट में आप पूरे घर का नाश्ता बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनता है, बहुत कम ऑयल में बनता है, इसलिए हेल्दी भी है। बहुत ही यम्मी सा नाश्ता है। आप इसको एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाएं, बहुत ही क्रिस्पी बनता है, खाने में बहुत लाजवाब होता है इसका टेस्ट। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सूजी का यह नाश्ता बनाने के लिए सबसे पहले हम मिक्सिंग बाउल लेंगे, उसमें डालेंगे एक कप सूजी। यहाँ पे देखिए ये बारीक वाली सूजी है मेरे पास। अगर आपके पास बारीक वाली सूजी नहीं है तो मिक्सी में चला लें थोड़ी देर और बारीक कर लें। बारीक करके आप इसको यूज़ करेंगे तो ज़्यादा अच्छा क्रिस्पी आपका नाश्ता बनेगा। तो यहाँ पर हमने एक कप सूजी ली है, आधा कप दही मैं इसमें डाल रही हूँ। और दही अगर आपके पास नहीं है तो आप इसमें एक नींबू का रस डाल लीजिए और पानी के साथ इसका बैटर बना लीजिए। तो यहाँ पर मैंने आधा कप दही डाला है। थोड़ा सा हम इसमें डाल रहे हैं कटा हुआ हरा धनिया। इसके अंदर कुछ मसाले ऐड करेंगे। मसालों में यहाँ पे ऐड कर रही हूँ आधा छोटी चम्मच भुने कुटे हुए जीरे का पाउडर। इसके बाद इसमें हम लाल मिर्ची का पाउडर ऐड कर लेंगे आधा छोटी चम्मच। अगर आपके पास कुटी हुई लाल मिर्च है तो वो यूज़ कर लें, उससे आपका नाश्ता देखने में भी अच्छा लगेगा और खाने में भी। यहाँ पे इसको चटपटा बनाने के लिए एक छोटी चम्मच हमने चाट मसाला पाउडर ऐड करना है। चाट मसाला पाउडर नहीं है तो आप अमचूर पाउडर डाल सकते हैं आधा छोटी चम्मच। थोड़ी सी मेरे पास चिली फ्लेक्स पड़ी हुई थी तो मैंने वो वन फोर्थ टी स्पून के बराबर डाल दी है। चिली फ्लेक्स से नाश्ता थोड़ा सा देखने में अच्छा लगता है। तो एक छोटी चम्मच इसमें हम डाल रहे हैं चीनी। चीनी डालने से इसमें सारे फ्लेवर बहुत अच्छे से बैलेंस हो जाएंगे और एक गजब का सा इसमें टेस्ट आ जाएगा। तो आधा छोटी चम्मच या एक छोटी चम्मच चीनी आप ज़रूर ऐड कर लें, इससे ज़्यादा नहीं करनी है। आधा छोटी चम्मच नमक टेस्ट के हिसाब से मैंने डाल लिया है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लें। अब सारी चीज़ों को एक बार इसी तरीके से मिला लेंगे, बिना पानी डाले दही के साथ इसको मिक्स कर लेंगे। और हमने जिस कप से दही डाला था, आधा छोटा कप हमने दही डाला था, उसी कप से हम इसमें आधा कप पानी ऐड कर रहे हैं। पानी डाल करके एक बार अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर जो आधा कप पानी हमने डाला है उसमें ये हमारा बैटर जो है अभी अच्छी तरीके से बना नहीं है। तो यहाँ पर हम आधा कप जो हमने आधा कप लिया है उसका भी आधा कप यानी कि वन फोर्थ कप पानी हम इसमें और ऐड करेंगे। तो ये देखिए इस तरीके का गाढ़ा गाढ़ा आपका बैटर बन जाएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने लिया है आधा कप पानी, इसमें से भी आधा मैंने डाल दिया, इसमें वन फोर्थ कप पानी और ऐड कर दिया इसके अंदर। और अब ये बैटर हमारा थोड़ा सा पतला हो गया। बस इसी तरीके का बैटर रखना है। अब इसको हम 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे। अब हम इस नाश्ते के लिए फिलिंग तैयार करेंगे। तो यहाँ पर फिलिंग मैं बना रही हूँ आलू और मटर से। अगर मटर ना हो तो आप सिर्फ आलू से बना सकते हैं। तो यहाँ पे सिर्फ एक चम्मच ऑयल लेंगे, ऑयल को अच्छी तरीके से गर्म कर लेंगे। गर्म होने के बाद एक छोटी चम्मच हम इसमें डाल रहे हैं जीरा। जीरे को थोड़ा सा चटकने देंगे।
हमारा थोड़ा सा पक चुका है, अब इसमें डालेंगे हम अदरक। थोड़ा सा अदरक लिया है मैंने, आधा इंच का टुकड़ा, उसको क्रश करके मैंने ऐड कर लिया है। एक हरी मिर्ची बारीक काट करके और एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक काट करके ये सारी चीज़ें ऐड करके इनको थोड़ा सा पका लेंगे। एक से दो मिनट के लिए इन्हें फ्राई कर लेंगे। तो हमें यहाँ पे बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, हल्की सी ट्रांसलूसेंट हो जाए तो हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। आधा छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधा छोटी चम्मच भुना कुटा ज़ीरा पाउडर, आधा छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा छोटी चम्मच चाट मसाला पाउडर और नमक टेस्ट के हिसाब से। नमक थोड़ा सा कम ही डालें इसमें, क्योंकि हमने चाट मसाला पाउडर भी डाला है। थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे कलर के लिए। वन फोर टी स्पून कलर के लिए हमने हल्दी पाउडर डाल लिया है। सारे मसालों को थोड़ा सा ड्राई रोस्ट कर लेंगे और उसके बाद इसमें मटर ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने उबली हुई मटर ली है, इसमें मैंने एक दो मटर ऐसे ही कच्ची छील के डाल दी है, जिससे थोड़ा सा कलर अच्छा आएगा। तो ये इसको हमें पका लेना है हल्का सा। उबली हुई मटर ना हो तो आप कच्ची मटर का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उसको आपको थोड़ा पकाना पड़ेगा। तो यहाँ पर मटर को हमने हल्का सा पका लिया था। इसके बाद मैंने यहाँ पे दो बड़े साइज़ के आलू बॉईल करके ठंडे करके और हाथों से मैश करके लिए हैं। आप कद्दूकश करके ना लें, हाथों से मैश करके ले लें, जिससे कि हमारा जो नाश्ता बनेगा उसमें बड़े बड़े चंक्स आएंगे खाने में तो अच्छे लगेंगे। तो बस इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे, एक मिनट के लिए चलाते हुए पका लेंगे। और ये देखिए, ये हमारी फिलिंग रेडी हो गई है। इसको हम ठंडा कर लेते हैं और हमने 10 मिनट के लिए बैटर को रेस्ट पे रखा था, बैटर को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए बैटर हमारा हल्का सा थिक हो गया है। इसमें हम आधा इनो का पैकेट डाल रहे हैं, इनो फ्रूट सॉल्ट है। आप चाहें तो आधा छोटी चम्मच इसमें बेकिंग सोडा, खाने वाला सोडा डाल लें और एक चम्मच के करीब हमने पानी इसमें डाल लेना है और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए मिक्स करने के बाद ये हमारा बैटर कुछ इस तरीके से दिखेगा, थोड़ा सा हल्का सा दिखेगा। इसके बाद हमें इसे ज़्यादा देर के लिए रखना नहीं है, इसे तुरंत ही बना लेना है। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है पैन, पैन में हमने एक दो ड्रॉप ऑयल डालना है, इसको अच्छी तरीके से फैला लेना है। अब यहाँ पर हम बैटर को अच्छी तरीके से मिक्स करके और यहाँ पे ऐड कर लेंगे। तो बैटर बहुत ज़्यादा थिक नहीं होना चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा पतला। बैटर की जो कंसिस्टेंसी है वो इस तरीके की होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं है और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं है। तो यहाँ पे हमने ये डाल दिया है और फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे। अब इसके ऊपर हमें फिलिंग रखनी है। फिलिंग कैसे रखनी है, छोटे छोटे से हमें इस तरीके से टिक्की सी बना करके फिलिंग से थोड़े थोड़े पोर्शन लेके और हम इसके ऊपर फिलिंग रख लेंगे इस तरीके से। तो जब तक ये नीचे से पकेगा थोड़ा सा, तब तक हम इसके ऊपर फिलिंग रख देंगे। तो पूरी फिलिंग जो हमने बनाई है उसको हम छोटी छोटी टिक्कियाँ बना करके ऐसे इसके ऊपर पूरा फैला देंगे, जिससे चारों तरफ अच्छी तरीके से ये फिलिंग फैल जाए और जो नाश्ता है चारों तरफ से अच्छा लगे खाने में। तो यहाँ पे देखिए मैंने सारी फिलिंग अच्छी तरीके से फैला दी है। अब इसके ऊपर हम दोबारा से बैटर ऐड करेंगे।
हमने इसमें इनो फ्रूट सॉल्ट डाला है, आप चाहें बेकिंग सोडा डालें तो उससे ये जो है बैटर जल्दी पक जाता है और हमारा नाश्ता जल्दी पक के रेडी होता है। तो बस इसी स्टेज पे हम इसके ऊपर डाल देंगे बैटर। इसे बहुत ज़्यादा वेट करने की ज़रूरत नहीं है आपको, क्योंकि ये अच्छी तरीके से कुक हो जाएगा अंदर तक इनो फ्रूट सॉल्ट डालने की वजह से। तो यहाँ पे देखिए ये थोड़ा सा पक चुका है नीचे की साइड से। बस इसी स्टेज पे हम यहाँ पर बैटर ऊपर डाल देंगे इसके और इसको कवर कर देंगे। तो इस तरीके से आप पूरे घर का नाश्ता 10 मिनट में बना लेंगे और इतना हैवी बनता है कि एक पीस में ही आपका पेट भर जाएगा। इसे चाय के साथ सर्व करें या फिर टमाटो केचप के साथ, बहुत ही मज़े का बनता है ये। तो बस ऊपर से हम किनारों पे थोड़ा थोड़ा ऑयल डाल देंगे जिससे ये थोड़ा सा क्रिस्पी बने। और अब इसे ढक देते हैं। ढक कर हम इसे 10 से 12 मिनट कुक करेंगे। तो यहाँ पे 10 मिनट हो गए हैं और ऊपर से ये ड्राई हो गया है। ये देखिए यहाँ ऑयल लगा देंगे और ऊपर मैंने थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया है जिससे ये दिखने में अच्छा लगेगा। तो बस अब इसको हम इस तरीके से धीरे धीरे दूसरी प्लेट पे निकाल लेंगे और इसको पलट के उसी में डालेंगे। पहले हम यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल लगा लेते हैं पैन में और अब पैन को हम नाश्ते के ऊपर रखेंगे, यानी प्लेट के ऊपर रखेंगे और ऊपर एक हम टावल ले लेंगे। टावल थोड़ा सा मेरा गीला है, गीला टावल लें और पलट के आप इसको इस तरीके से पैन के अंदर ही रख लें। थोड़ा केयरफुली करें इस चीज़ को। टावल ज़रूर ले लें, नहीं तो आपका हाथ जल सकता है। तो बस यहाँ पे हमने इसे पलट लिया है और पलट करके हम इसको अब ओपनली पकाएंगे। ओपन करके मैंने इसको छः सात मिनट और पका लिया था। इसे पकाने के लिए फ्लेम को आपको बिल्कुल लो रखना है, लो फ्लेम पे ही पकाना है, तभी ये क्रिस्पी बनेगा, तभी ये अंदर तक अच्छी तरीके से कुक होगा। अब इसको हम कट कर लेते हैं और ये देखिए हमारा नाश्ता रेडी है। आप इसे चाय के साथ एंजॉय करें, ये अच्छी तरीके से कुक हो चुका है। या टमाटो केचप के साथ, हरे धनिया की चटनी के साथ 10 मिनट में पूरे घर का नाश्ता बन जाएगा। बहुत हैवी होता है, एक ही पीस में आपका पेट भर जाएगा। तो आप इसे ज़रूर बनाएं। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। And thanks for watching this video.